अमेरिका और चीन में लगातार विवाद बढ़ता जा रहा है। राष्ट्रपति donald trump लगातार चीन पर पाबंदियां लगाते जा रहे हैं। उन्होंने अपने ताजा फैसले में अब चीन से आने वाले यात्री विमानों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। 16 जून से दोनों देशों के बीच विमान सेवाएं बंद हो जाएंगी। इससे चीन की मुश्किलें बढ़नी तय मानी जा रही है। ये सब कुछ ऐसे समय में हो रहा है जब कोरोना की महामारी का दंश झेल रहे देशों की अर्थव्यवस्था को दोबारा पटरी पर लाने की कवायद जोर शोर से चल रही है। अमेरिका और चीन के बीच की ये तनातनी यूं तो काफी लंबे समय से है, लेकिन donald trump के राष्ट्रपति बनने के बाद से इसमें विवादों की खाई और अधिक हो गई है। यही वजह है कि दोनों जिस तरह का रुख अख्तियार कर रहे हैं, उससे लगता है कि ये आर पार की जंग के लिए कहीं ना कहीं तैयार हो रहे हैं। चीन अमेरिका के बीच बढ़ती तल्खी। चीन और अमेरिका के बीच लंबे वक्त से ट्रेड वॉर चल रहा था, लेकिन अब दक्षिण चीन सागर, कोरोना को लेकर चीन पर आरोप, लद्दाख में चीनी सेना की घुसपैठ और हांगकांग को लेकर तीखी बयानबाजी के बीच मामला बढ़ता ही जा रहा है। वैसे ये सभी मुद्दे ऐसे हैं जो लगातार विवादों का कारण बने हुए हैं। कोरोना के ओरिजिन और हांगकांग के सवाल को अमेरिका लगातार हवा दे रहा है। इसको हवा देने में न सिर्फ राष्ट्रपति ट्रंप बल्कि विपक्षी पार्टियां भी लगी हुई हैं। जानकारों की राय में दोनों के बीच चल रही ये लड़ाई वर्चस्व की जंग को लेकर अधिक है। वहीं व्यापारिक मुद्दों पर अधिक से अधिक लाभ लेने के लिए भी ये लड़ाई और तीखी हो चली है। टकराव की असली वजह है व्यापार। एक्सपर्ट्स मान रहे हैं कि अमेरिका का चीन से सबसे बड़ा टकराव व्यापारिक हितों को लेकर है। इन दोनों ही देशों के बीच रिश्ते अब वैसे नहीं हैं जो एक दशक पहले हुआ करते थे। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि अमेरिका को अब यह लगने लगा है कि चीन से व्यापार में उसको जो फायदा होना चाहिए था वो उसको नहीं मिल रहा है। चीन लगातार अमेरिका से होने वाले व्यापार में फायदा उठा रहा है। उसको समझौते के तहत कई तरह की छूट मिली हुई है। अमेरिका चाहता है कि उसको भी वही छूट मिलनी चाहिए जो वो चीन को देता है। इस पर चीन तैयार नहीं है। उनकी निगाह में ये ट्रेड वॉर काफी लंबे समय से चल रहा है और आगे भी इसके लंबा चलने की उम्मीद है। अमेरिकी राजनीतिक गलियारों में ये बात अब आम हो गई है कि चाइना को जो अहमियत देनी चाहिए थी वो अमेरिका ने दी है, लेकिन बदले में उसको कुछ नहीं मिला है।
ऐसे में वहां सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ही इस बात को मानने लगे हैं कि चीन की इस अहमियत को कम करने की जरूरत है। यही वजह है कि अमेरिका लगातार चीन पर विभिन्न मुद्दों को लेकर दबाव बना रहा है। इसमें सत्ता पक्ष के साथ विपक्ष भी लगा हुआ है। चीन के वर्चस्व को कम करने के लिए दोनों का गठजोड़ काफी काम आता दिखाई दे रहा है। कोरोना ने डाला आग में घी। कोरोना के मुद्दे पर अमेरिका चीन को लेकर काफी आक्रामक है। साथ ही हांगकांग के मुद्दे पर भी लगातार वो बयानबाजी कर रहा है। चीन को लेकर पहले भी अमेरिका ने कई प्रतिबंध लगाए हैं। इतना ही नहीं, चीन के विद्यार्थियों और वहां पर काम कर रहे लोगों पर भी प्रतिबंध लगाने की बात सामने आ चुकी है। अमेरिका की ये दबाव की रणनीति काफी सफल होती दिखाई दे रही है। अमेरिका में चीन के विद्यार्थियों और वहां पर काम करने वालों की संख्या सबसे ज्यादा है। इसके बाद अमेरिका में भारतीयों का नंबर आता है। प्रतिबंध लगने के बाद चीन पर इसका काफी प्रतिकूल असर पड़ेगा। अब और विकराल होगी वर्चस्व की जंग। चीन की सत्ता में आने के बाद शी जिनपिंग के तेवर लगातार आक्रामक हुए हैं। चाहे वो अमेरिका का मुद्दा हो या दक्षिण चीन सागर का, या फिर ताइवान और भारत से सीमा विवाद का मुद्दा रहा हो, चीन ने इन मुद्दों से निपटने में आक्रामकता दिखाई है। ये बताता है कि चीन अपने वर्चस्व को बढ़ाकर लगातार अमेरिका को चुनौती दे रहा है। अपनी सीमाओं से बाहर निकलकर सैन्य ठिकानों का बनाया जाना इसका जीता जागता परिणाम है। दुनिया के बेहद कम देश हैं जो इस तरह से अपने सैन्य ठिकाने बना रहे हैं। अमेरिका लगातार चाइना की तरफ से मिल रही इन चुनौतियों से निपट रहा है। कई बार वैश्विक मंच पर भी अमेरिका को घेरने की कोशिश चाइना की तरफ से हुई है। आने वाले समय में इन दोनों के बीच की ये लड़ाई और तेज होगी। इसका असर कहीं न कहीं अमेरिका में इस वर्ष होने वाले राष्ट्रपति चुनाव पर भी दिखेगा। वैसे चीन और अमेरिका की जंग से आने वाले वक्त में भारत बड़ा फायदा उठा सकता है।